तो तुम ध्यान का वेडनेस जो क्लास होगी जो और निक की वह 11 और 12 के भीच में होगी तो कि अध्यास ने की बड़ी क्लास होगी दूड़ी सी और करना जरूर करना चुक्त में जो में खतम हो चुका है उसमें तुम से एक दो कोशिन पूछ रहा हो देखते हैं कि पढ़ा हुआ है तो इसने एक दो कोश्टन से जैसे कि मॉस्ट इंपोर्टन बेस थे दो तरीके के कुरींज और पायर्मिरींज मैंने इसका बेसिक स्क्टर बनाना दिखाया था यह याद कर लिया तुम ने कि नहीं करोगे तो फिर तुम चीक नहीं पाओगे इसके और हमेशा भूल जाओगे यह याद नहीं रहागा तुम्हें सब्सक्रोड नियुकर ते मैंक लक्षिता आयरा और है Tisha. Yes, sir. Ania को याद नि याद नि, Tisha, डिसकुशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? Yes, sir. Sir, अज नहीं वाज हो युज. आज क्यों नहीं होगा? Sir, क्लास के बाद करते हूं. Nikita अभी आई नहीं क्लास केंदर. एक बती शार मेसेज आल तो उसको जोइन क्लास को ओके शार चलो अभी च्रक्चर चार या पांच बच्चों को याद है तुम याद नहीं कर रहे हैं इसको अधर से मैंने टरीका जा रहे है तुम मैंने गाथा ता याद नहीं दुम है तर याद करना है तो ऑफा फग कर लो मोइ पार्फ के लिए एंया इंज अधा है यह अधार बहुत यह पार्ट लिए दोनों शरेंड के लिए अधर के लिए ऐर कंची चरण होगा खालत डूनों प्यूरींज विए जरूर ऑगा विधांत ये क्लियर है को इसमें अगर मैं ऊपर लगा दू थान देना कि अगर मैंने ऊपर नश्टी लगा दिया कि भी क्या बन जाएगा या यह निंस अगर टिया तो यह बनजाएगा डिनिंट सब्सक्राइब कि नहीं है कि है अगर तुम्हें ध्यान हो तो साइटोसिं ड्राइब किया था मैंने का साइटोसिं में च्छेक रेंग यही वाणी शेके रेंग साइटोसिं में आएगी इससे रिडाइब हो जाएगा क्या एक साइटोसिन के लिए और मैंने एक उठेग यह अने यह तो अगर करता हूं मैं जैसे मैंने इस डवर जयां यहां से यह बाँ आठा दिया कोई भी बांड हटाता हूं अगर कोई बांड हटा हूँगा यह पॉण तो इसका मतलब होगे वह दियाना कि नहीं है अगर मैं एक पाइब टोड़ूँगा तो एन के साथ आशे रगा देना तो बस यहीं इसमें करना है तो बन जाएगा यह एक संसे सारी हो जाएंगे जान पीर होगे साइटूसन यह संथ और अगर मेरेको बनाना है ग्राणिन बना दिया वह ने ग्राने के लिए ग्रानिन बनाने के लिए यह पार्ट तो पहले बना देंगे शे की रिंग शे की रिंग ये आप ये यह ये यह यह आप कि सरिफ चुम्हें यहां करना था और ऊपर करना था यह बौन हटा कर कि एच और डबल वांड यही था कि नहीं कि मैंग क्या रहे यह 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 आना सी तुम्हें अब अधिन हो गया है गवनिन हो गया साइट उसिंड यह तीनी स्ट्टर्स इंपोर्टर्टन आए और बाकी दो तो बहुत सिंपल है छे के रिंग नी थी इसमें से छे वाली रिंग ले लो बच्रह यह आसे जैसे यह यह य documents k मंुरेशल यह यूरेसल यह पांच के रिंग भाड़ा दी इसके इने इसके लिए क्याकर रहा है सिंफल शे की रिंग लिए ए हटाते रहो बिल मों अचरा आजैगा है तो यहां आगया डब्लबॉंड ओ एनेच यह तो आगया यूरेसिल और थाइमिन में अरहा है एम से आदफना ये बन गया थाइमिन पर मिलादो मिथाल को यह थाइमिन बन गया कि अंदर कितने नाइट्रोजन है जो आगया कुशन के नहीं है तो जिसको आते होंगे वही कर पाएगा अकर तुम्हें बिकुल टॉप लवल पढ़ना है तो तुम्हें करने बढ़ेंगे तो तुम्हें स्क्राइब करने पढ़ेंगे विधान क्लियर होगे सब की नहीं यह अधान कैसे अधा यह सब्सक्राइब कराएड अधान मैंक शाइट्रोजन में अपने डाउपर नहीं लगाया है अच्छा मैंस होगे चलो एक देख लेना एक वाड़े लिए हैं यह यह लेनी एन यहां था एन यहां पे था ऊपर एनेश टू आएगा जैसे एडिनिन में आया था डबल बॉंड ओ और एनेच डबल बॉंड ओ यह नहीं आया था कि मैं मैं सब्सक्राइब करोगे फिर मन में बोल लेना याद रहेगा अगर उपर लगा दिया तो बन जाएगा एडिनिन और अगर और हमने कर दिया उपर एनेच और डबल बॉंड तोड़ करके और एक नेश्टू और लगा दिया तो बन जाएगा लेकिन बना के जरूर देखना तभी मैंने का चार-पांच बना लेना उससे बहुत फायदा होगा तुम्हें तो नीचे जाकर तुम्हें देखोगे चक्कर होगे तो नीचे थ्री प्राइम खाली होगा ऐसे ही जो दूसरी स्टेंड रंड करेगी डिने के इसके अंदर और और इसके अंदर दोनों स्ट्रेंड जोती कंप्लीमेंटरी होती है इसके अगर अगर फाइब प्राइम है खाली तो नीचे थी प्राइम खाली होगा या उपर अगर फाली है तो नीचे फाइब खाली होगा यह इसके अंदर ध्याखना जरूर्ण ध्यानटना डाइनुक्लोडाइड के सब्सक्राइब बदाया हो तुम्हें कि कैसे बनेगा उसको जरू कर लेना और इसमें जो लिंकेज आती हो कौन सी होती है लिंकेज कौन सी आती थी लिंकेज ने तुम्हें बताया कार्बोडेट्स के अंदर कार्बोडेट्स के अंदर गलाइकोश्रिक लिंकेज अब मैं तुम्हें बता रहा हूं अब यह एक बार यह भी देख लेता है तो इसमें पहला प्राइम्री शेटर प्रोटीन का ता सीक्वेंस इन विच वेरियस अमीन अशेट वर लिंक तुवन और इन इन प्राइम्री शेटर उसमें जो फोर्स थे और थे उसकें पहला प्राइमन फिर्व प्राइम्री शेटर पाड़ा जो डिदेटिशलर में और हमोगलों पॉलिक तुम्हें डी टीन पढ़िक एसे ही एसे इसके इसके इन्दर दाइज सीक्वेस इन विच वेरियस बेसेज फोर बेशेज एजी सीओटी सीच इन विच वेरियस निट्लटाइड सकंटेनिंग फौर बेसेज आर लिंक्ड टू एच अदर बाय शुगर फॉसफेट बैगबोन याने इस तरह सलता है अगर तिर यही चलता रहींगा पूरा तिर यहां पर शोगर जोगर पूरा को बेस जोगर। ये पूरा की तो सिकेस्वेंट इन विच वहगिए बेस स्वेश्ण वे繼續 दॉ न यह देता है इसके इसक अंदर तुम्हें रूजस पढ़े होंगे शार्गव और बेस पेरिंग प्रिंस्पल कि शार्गव सुन किया क्यता है यह क्या क्या खिथा था कि नंबरण मोल्स अधगे जो है हमेशा नंबर मोल्स थाइमिन के एकवल होगा number of moles of guanine हमेशा number of moles of cytosine के एकवल number of moles of adenine will be equal to number of moles of thymine and number of moles of guanine is equal to number of moles of cytosine जो अगला रूल आएगा जो अगला रूल है base pairing principle वो इसको define कर देगा कि क्यों equal होते है base pairing principle यह क्या कहता है कि a always यह ध्यारता important है यह क्योंकि इसका question यह पेपर में जरूर आएगा वनमाक में जरूर आता है इसका question nucleic acid का कोई question अगर आएगा तो question होगा functional difference बोड की पात्वरों मैं functional difference between DNA and RNA यह important expected होता है functional difference between DNA and RNA जो मैं कल रहाएगा DNA has unique property of replication RNA does not replicate DNA controls heredity transfer RNA controls protein synthesis यह दो पॉंड लिक्के आने होते हैं और दूसरा question अब मैं पताऊंगा तुम्हें base pairing principle के थू आएगा base pairing principle यह क्या कहता है जाने एक आलवेस पिर्सप कवेड़िटी 250 circuit स्टरीक से इंद जी ऑन जी हुर आलावेस प्астव ITC हू इस तरीका से और जी हुअ सबस्पेर्शसफ्ट विचन प्र attach यह क्या है bese मॉन से ओ갈े में प्रतम ने का है वे अगभी कैल दीकलत हो और इसी वेज़े से तो ए और टी वह हुए है इसी वेज़े से अंगे यह बिफ्रेंट होगे यह सब इसी वेज़े से इसलिए उपर शारगव सुरूर आगे शारगव सुरूर गया तो अब इसलिए आप वो दोनों कॉंप्लीमेंटरी है आइडेंटिकल नहीं जैसे मैंने बोला एक कर रही है ऐसे कि इस तरह से यह फाइब प्राइम से थ्री प्राइम डर्ण कर रही है तो दूसरी स्टेंट रंड करेगी इस तरह से यहां पर एगर ए हैं यह यहती है जी है si है तो आई होगा बॉलात थुम्हें खुद लगाने मूत एक हैं में देदो मेरें दूसरी पर कितिए आएगा तो दूसीरी स्ट्रेंग पर क्या आएगा इंग अगर्ट पर अप्लमेंट्व्टाइट अगर्फ के साथ क्या आता है आट ए केसाथ का याएगा C, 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 T के साथ A, A के साथ T, T के साथ A, और A के साथ T, बस यह रगा ना तुम्हें, ऐसे यहाँ पर A था, तो इस पर T लगा देना, G था तो C लगा देना, A है तो T लगा देना, T है तो A लगा देना, T है तो A लगा देना, C है तो G लगा देना, और A है तो T, और T है तो A, य आपर यहां पर आएगा और यहां पर यहां पर आप समझें समय कि नहीं है तो यह कुछन आता है जहाए चोटा सा कुछन है द्लिजान को स्ट्रेंट अर्थ इससे लिए सब्सक्राइब ऑं को सब्सक्राइब कंप्राइब और ठेच्टस कैनगे पिमे Ganze नहीं करहें तोग्ली मेत कंप्यूंन क्प्लिमेंट आखिए वर्फिए तोग सब meters बेस प्रिंद यह लिख यह लिख यान दर डबल हईजन बॉंड है ड्रिपल ऑद लिखेंगे आजा लिखेंगे नहीं तो यह तुम्हें इसके ज़र सकंडरी स्क्राइब करना फिर बायोजिकल फंक्शन सब्नुक्री गासिज यह भी तुम्हें पता इसके नहीं तो दो तो त ट्रॉटी करनी है तुम्हें एक तो रप्लिकेशन और दूसरा प्रोपीन इसंट्रेशिस उसमें भी कोई डिटेल नहीं है तुम्हें बहुत से इंपर पढ़ना है बायोजिकल फंक्शन सब्सक्राइब नुक्रीग असे पहला तो है रप्लिकेशन रप्लिकेशन डिने की प्रोसेस बाय विच ए सिंगल डीने मॉलिकेशन यह सिंगल डीने मॉलिकेशन अब जैसी डीने संपल के सामने एंजाय में धागा डीने रप्लिकेशन डीने रप्लिकेशन या फिर इसको से लिज़ेसंग लिज़ेगे की सेमपने की सेंपल लुचमीट करते हैं बीन तेम्प्रेचर्चर एट लैद्ट फिर उन्वाइद शूर्फ एद लुच्छ इसके पर विज़े वाई था मैं बता रहा हूं क्या तेम्प्रेचर्चर अपीद तो two strands in a DNA sample partially unwind and separate from each other this is called as melting temperature यह melting temperature है जैसी DNA के sample को melting temperature मिलेगा या DNA replications enzyme आएगा तो यह दोनों strands partially unwind कर जाएंगी यह partially unwind कर जाएंगी यह unwind हो गई अब इससे क्या होगा अब लेकिन इसकी sample कि प्रॉपर्टी है यह तो अब यह DNA की प्रॉपर्टी है कि एक साथ आएगा और ती के साथ आएगा ही आएगा इसी यह अपने ही होगा ऐसा यह है तो यहां पर आजाएगा नई स्रेंड बनेगी यह पैरेंटल स्रेंड है यह वाली और यहां पर नई स्रेंड आएगी ती के साथ आएगा यह तो यह यहीं बोलते हैं कि और इस तरह से पेरेंट्स से आफ्ट्रेंट्स में जो एक यह पूरा चल रहा है और ये समझागे तुम्हें और इसके अंदर ध्यादानासी का एक के साथ है एक यह तरभी हैं के साथ हाँ और तुमें देखर रहा होगा एक semi conservative क्योंकि एक पेरेंट्स की एक पेरेंट्स की है तो एक और स्पुरूंग की है एक पुरानी है तो एक नहीं है ओनली वन फाफ अव अब पैरेंट्टल स्थेंट इस पंजरव एन यूवन इस सिंतरसाईड यह रिजन लेना इसका यह रिजन लिखना है only why DNA replication is semi conservative because only one half of the parental strand is conserved and a new one is synthesized and a new one is synthesized therefore DNA replication is semi conservative DNA replication semi conservative यह दूसरा जो है second second जो मैं तूस्वा रहा हूं वो है प्रोटीन सिंथेसिज प्रोटीन सिंथेसिज़ जो होता है इड़न विद हेल पॉप थ्री तैपस ऑफ और यह न तुम्हें करना और कौण कोई से आरेने यह और कुछ निए ना किमिस्ट्री में ट्रांसक्रिप्शन ट्रांस्रेशन यह कुछ नहीं है वो सब नहीं है बस तुम्हें ने करना है टूटीञ इसे डन विद एलप ऑफ त्री टैपस अफ आरेने ज़ आपने है ौह इसक one की यह में प्रोटीस सिंतरच करना है और को उस्लिटेन सम्पल एक एक सेमपल और कंक्लूज्र तो तुम्हें पताना है क्या कुश्च मुचेंट रिए what is the conclusion, what conclusion can we get regarding the base content in both the DNA samples ये कोशन आया हुआ, दूसरा कोशन है अगर अगर किसी DNA molecule के अंदर जैसे या क्या सकता है एक E.Kolai होता है ये क्या होता है पताना जरा E.Kolai इसके अंदर इसके अंदर 80 by GC का रेशियो है और दे रखा नंबर आव मोल्स अधिन है 93,000 तो नंबर मोल्स अधिन कितने हों नंबर आप मोल्स अधिन कितने हों यह कुछन आया था कि निकालो जली से आंसर कि दोनों कुछन कर लो जली से तो आगे थोड़ा समय वाइटिमिल की बारे पर दाऊंगा तो मिलको सिर्फ टेस्ट करवाने दुपर टेस्ट पर कार्भरेट एंड प्रोटीन पंदरा मिनिट का काम बहुए पस यह पहले निकालो जली से अधिया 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 घर हुआ हाओए हाओभा हा रपनाया अधिया अधिया तो झाल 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 मिधान दिखाले आंसर झाल दूसरे वाली केलपशन पर विधान कालपशन बहुत एजी है इसका मतलब इसके इंदर ज़्यादा है इसका इसके इंदर ज़्यादा होगे यह शो कर रहा है इसका इसका मतलब यह होता है इसका मतलब यह होता है की वैली फंदर डालनी है तो जी की वैली उपने आपी आजाएगी फटी वन लेक सब्सक्राइब बता रहा है लेकिन एक बार बस टॉपिक कराना है इसलिए मैं तुम्हें बता रहा हूं जल्दी से प्रोडियूस नहीं होते पहले तो से प्रोडियूस नहीं होते हैं इनको बहुत कम अमांट में बाहर से लेना पड़ता है और सम मेटाबोलिक एक्टिविटी कुछ बाइलोजिकल फंक्शनिंग के लिए स्पेसिफिक बाइलोजिकल फंक्शनिंग के लिए हमें वाइटमिस की रिक्वार्मेंट होती है तो अब में ध्युक्त हएक इसका वाइटमिस की डिफिशेंची होगी है ने मैं ल्गता हो कि दो तरिके के वाइटमिस होते हैं एक होते है वाठ व यव कॉधा होता फैट गो गर्टर सॉरुक्त डिर ट तब गर्च चांट होते हैं वे पिकलैक्स और 7 16 स्वीड इंडिया चैनि श्रक्राइे से बी और सी क्या water-soluble water-soluble vitamins और यह हो जाते हैं कि am even analysis इससे vitaminifty हो जाएगा अगर एक्से तो रहते हैं वो बॉडी केंदर जनरली वो रहते हैं बोडी के अंदर तो इससे अगर मान लो excess A का हो जाए या D का हो जाए excess A का हो जाए या D का हो जाए इनहीं का ज़्याद दर excess होता है हाला कि आजकल तो यह कभी मिलता human means में तो उससे होता hypervitaminosis तो उससे क्या हो जाएगा hypervitaminosis यह पूछा वह बोर्ड में को बता दिया मैंने इससे हो जाएगा hypervitaminosis और B12 ध्यानतना exception है B12 exception है यह है तो water-soluble के अंदर है लेकिं फिर भी महीनों तक यह body के अंदर रहता है महीनों तक बाडी के अंदर तो उनसे fat storing tissues in the body याद है कि नहीं है कौन से थे fat storing tissues नहीं ध्यान यह NCRT example में दे रखा करना तुम्हें यह fat storing tissues in the body liver and edipose tissue यह याद रहना है तो यह जो तुम्हें बताया है मैंने भी इसको ध्यान था वाइटमिन B12 वाला केस याद रखना है वाइटमिन B12 वाला केस कि यह exception है है तो यह water soluble but it can then also be stored for stored for months अब है अब इसमें वाइटमिन के chemical name और diseases यह तुम्हें पढ़ना है जैसे vitamin A है vitamin A vitamin A तो अगर इस इसका chemical name याद रहतना है chemical name इसका retinol है chemical name इसका कहा है retinol और retinol याने retina से related है याने ice से related है तो इसकी तो इसकी अगर डिफिशेंची होती है तो night blindness होता है जिसको जर्फिशेंची होगी और इसकी और इसमें पता कि आखों के लिए बोलते न कि गाजर खाना चाहिए तो क्या किते हैं इसका बेस्ट सोर्स है करेट करेट से अधरवाइस पेश्टियूबर वगरा है या बटर वगरा है ये भी है मिल्क वगरा भी है लेकिन केरेट इसके लिए जर्रली देते हैं इसकी डिशीज है जर्रॉप्थलीमी या फिर नाइट ब्लाइडनेस अचा यह आ गया वाइटमिन ने में आद था रेटिनॉल को कि इसके अपर कॉश्चन आया टी में से भी आया हुआ है मेडिकल मेले बच्चे तो उनको रटा पड़ा हुआ है वाइटमिन ए हो गया थाइमिन इसका केमिकल नहीं है और इसमें भी सोर्स ग्रीन लिफी वेजटिबल्स और मिल्कों एगा और देफिचिंटी डिसीज की बैरी बैरी जैसे बैरी बैरी मतलब लॉस ऑफ एपिटाइट भूग जादा लगना या कम लगना उस टाइप से तो यह है वाइटमिन बी इसमें राइबो फ्लेविन राइबो फ्लेविन राइबो फ्लेविन इसका केमिकल नहीं है कौन साहिवाटमिन है जो नार वॉटर सोलीबल है बता हो को यह को बोलते हैं न कि वाइटिमिन एच ना इसके बाद नेक्स्ट इसमें डेफिशिंची डिसीज एक लॉसिज डाइजेस्टिव में डाइजेस्टिव इसमें भी डिसॉडर हाजाता है को यह करते हैं मुह के कौर्णर पर जो इस वज़ेस्ट इसका अब ईहएन सूर्स तो मिलक है इसमें में सुर्स इसके दर मिलक है लिवर है किट्नी है है एक है एक एग वाइट एक वाइड सपेश्टी है यह इसके सूर्स है फिर बीसिक्स वाइटमिन डि6 वाइटमिन B6 तो पाइड ओक्सिन इसका केमिकल नहीं में इसके सोर्ज भी वही मिल्क है एग है कर्ड बगरा है मिल्क या मिल्क के प्रोडॉक्ट सेंसका और पर इनीशिए वाइटमिन B6 थे नहीं कनवल्जन्स कनवल्जन्स इसके मस्कुलर कॉंट्रेक्शन होता है यह बहुत बार आता है यह वाइटमिन B12 यह काफी पर पूछते हैं और इसका केमिकल नहीं में साइनो को वाइलामिन है मिल्क और मिल्क प्रोडॉक्ट से इसकंदर भी आएगा मीट पेश एग वह सब आएगा इसकंदर और इसमें परनीशियस एनीमिया यह इसकी डिशिए यह करना इसके बाद वाले तो वाइजी है वाइटमिन-C वाइटमिन-C के सोर्स सिश्ट को पता होंगे सिट्रस-फ्रूट्स होते हैं ऑमला रहीं यह सब हो जाएगा यह सब क्या है जो सिट्रस-फ्रूट्स है स्करवि सकर्विंग या पताने क्या होता किसा कर विइधिमिंग फिद्वन कंसी कलिट मैंने मैं कसका च्छी कघ्र एंग यह दित लुकोड़ा हैं और स्कर्वी वाइटमेंट डी में रिकेट सेंड चाइल्ड एंड जो है सॉफ्ट हो जाती है बोल्स के वाज़ाती है सॉफ्ट हो जाती है एक बार रिजॉइन कर लेंगे 10-15 मेंट के लिए